हमारे चैनल खबरों की खबर 24 को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें आप सब को नमस्कार करोना की इस महमारी के दौरान एक आम आदमी को चारों तरफ से मार पड़ रही है करोना की वज़े से लौकडाउन लगाना पड़ा है लौकडाउन की वज़े से लोगों की रोज़गार खतम हो गए कई लोग ऐसे हैं जिनके घर में खाने की भी दिक्कत हो रही है राशन की दिक्कत हो रही है जिनके घर में करोना हो जाता है, उनको दस तरे की समस्याई हैं, उनको बिमार आदमी को लेके अस्पताल लेके जाना पड़ता है, सरकारी अस्पतालों में तो इलाज मुफ्त है, लेकिन प्राइवेट अस्पताल के अंदर अच्छा खासा पैसा लग जाता है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके घर में उनके अपने अपने लोगों की मौत हो गई जो उनके कमाने वाले थे उनके घर में उनकी मौत हो गई अब घर में कोई कमाने वाला नहीं बचा कई बच्चे ऐसे हैं जिनको मैं जानता हूँ जिनके दोनों माबाप चले गए कई बुज़ूर्ग ऐसे हैं जिनके कमाने वाले बच्चे चले गए पिछले कुछ दिनों से हम लोग इसी के उपर मन्थन कर रहे थे कि किस तरह से इस वक्त हम हमेशा कहते हैं कि दिल्ली के दो करोड लोग हम सब एक परिवार हैं किस तरह से इस वक्त हम लोगों की समस्याओं को दूर कर सकें तो आज स्विचार मन्थन के बाद चार हम लोग घोशनाएं करने जा रहे हैं और मैं उमीद करता हूं कि ये जो चार कदम हम उठाने जा रहे हैं इस से लोगों को इस मुसीबत के वक्त में काफी राहत मिलेगी पहली चीज़ दिल्ली में 72 लाख लोग ऐसे हैं जिनके पास राशनकार्ड है जिनके पास राशनकार्ड है उनको सरकार हर महीने पांच किलो राशन देती है चार किलो गेहूं एक किलो चावल इस महीने ये पांच किलो राशन जब देती है सरकार हर महीने तो उनसे थोड़े बहुत पैसे लिये जाते हैं इस महीने ये राशन उनको फ्री दिया जा रहा है उनसे पैसे नहीं लिये जाएंगे इसके अलावा पांच किलो और राशन केंदर सरकार से प्रधान मंत्री जी की स्कीम के तहट और दिया जा रहा है वो भी मुफ्त दिया जा रहा है तो हर राशन काड़ धारी को 10 किलो राशन इस महीने मिल रहा है जो कि मुफ्त होगा 5 किलो दिली सरकार की तरफ से और 5 किलो केंदर सरकार की तरफ से लेकिन दिल्ली में केवल 72 लाख राशनकाड़ धारी है ये 72 लाख का कोटा केंदर सरकार ने हर राज्य का एक कोटा फिक्स किया है कि इतनी राशनकाड़ धारी होंगे तो नए राशनकाड अभी नहीं बन सकते लेकिन ऐसे कई लोग हैं जो गरीब हैं उनका राशनकाड नही राशन देने जा रही है जो जो लोग कहेंगे कि हम गरीब हैं हमें राशन चाहिए उन लोगों को राशन दिया जाएगा पिछले साल भी जब पहली वेव आई थी हमने नौन-PDS वालों को राशन दिया था जिस तरह से पिछली बार दिया था उसी तरह से इस बार भी जिनके राशन कार्ड नहीं है उन लोगों को राशन दिया जाएगा ये एक-दो दिन के अंदर दो-चार दिन के अंदर ये लागू हो जाएगा और आपको राशन मिलना चलो जाएगा इसमें आपको कोई income certificate देनी की ज़रूरत नहीं है किसी तरह की ज़रूरत नहीं है जो कहेगा म उन सभी लोगों से हमारी सहानुभूती है, हम समझ सकते हैं, जब अपने किसी की मौत जाती है, तो परिवार के उपर, अपने उपर कितनी बड़ी गाज गिरती है, आपके इस लॉस को, इस ख्षती को हम पूरा तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन इस मुसीबत के घड़े में आपक हर परिवार को, जिनके यहां करोना की वज़े से मौत हुई है, उन्हें 50-50 हजार रुपए का मुआफ़जा दिया जाएगा, एक्स ग्रेशे अमाउंट मुआफ़जा दिया जाएगा, तीसरा, ऐसे कई परिवार हैं, जिनके यहां कमाने वाले विक्ति की मौत हो गई, वो विक्ति कमाता था, हर महीने घर में कुछ लेके आते थे, उन्हें की वज़े से परिवार चलता था, ऐसे परिवारों में जिनमें कमाने वाले विक्ति की मौत हो गई, उनमें वो एक्स ग्रेशे अमाउंट के साथ साथ, धाई हजार रुपे महीने की पेंशन भी शुरू की जाएगी, अगर पती की मौत हुई, तो वो पेंशन पत्नी को मिलेगी, पत्नी की मौत हुई, तो वो पेंशन पत्नी को मिलेगी, अगर कोई व्यक्ति विवाहित नहीं था, तो उसके माबाप को वो पेंशन मिलेगी, लेकिन धाई हजार रुपे उस परिवार को हर महीने प लगती की मौत हुई है ऐसे बच्चे जिनके दोनों माबाप की मौत हो गई उन दोनों माबाप की चाहे करोना से मौत हुई या ऐसे भी परिवार हो सकते हैं जिसमें एक माबाप में से एक पहले से ही उसकी मौत हो चुकी थी और जो दूसरे थे उनकी अब करोना से मौत हो हैं ऐसे में हर बच्चे को धाइड़ाई हजार रुपे महीना दिया जाएगा पच्चिस साल की उम्र तक और उन बच्चों की शिक्षा फ्री की जाएगी उन बच्चों को मुफ्त शिक्षा दिलवाई जाएगी तो ये हमने काफी सोचा की किस किस तरह से हम अपने लोगों की दिल्ली के लोगों की करोना की इस कठिन परिस्थितियों में मदद कर सकते हैं ये चार एहम कदम दिल्ली सरकार उठा रही है अगले कुछ दिनों के अंदर इसको लागू कर दिया जाएगा क्याबिनेट से इसको पास करा दि बनाई थी पिछले छे साल में हम हर सरकारी काम में रिश्वत खोरी भी नहीं होने देते उससे पैसा बचाते हैं फिजूल खर्ची भी नहीं होने देते उससे भी पैसा बचाते हैं लेकिन पिछले चार-पांच दिन के अंदर हम लोगों ने मैंने मेरे मंत्रियों ने, मेरे अफसरों ने बैठके इस पर काफी विचार में मंत्थन किया और ये देखा कि कहां कहां से इस वक्त हमारे लोग मुसीबत में हैं इस मुसीबत में अगर हम अपने लोगों के काम नहीं आएंगे तो फिर क्या फाइदा तो हमने देखा कि कहां कहां से हम पैसा बचा सकते हैं किन किन चीजों से पैसा निकाल सकते हैं उन सब चीजों से पैसा निकाल के हम ये चार महतोपून योजनाए आपके लिए लेके आएं एक ही चीज आपको कहना चाहता हूँ मैं समझता हूँ कि आप मसीबत में इस मसीबत की घड़ी में आप जब भी कभी मसीबत में होंगे आप हमेशा मुझे अपने साथ खड़ा हुआ पाएंगे मेरा फर्ज है कि अगर आप कभी भी मसीबत में हो तो आपकी मदद करूँ मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि यह जो इतनी मुश्किल घड़ी हमारे सामने आई है हम सब मिलके एक परिवार की तरह दिल्ली के दो करोड़ लोग एक परिवार की तरह इसका मिलके मुकाबला करेंगे और हमारी जीत अवश्य होगी नमस्कार